चानक्य की बिजनस नियम जो हर व्यपारी को पता होने चाहिए इन नियमों को फॉलो कर आप भी खड़ा कर सकते हैं करोडों का समराज्च दोस्तो आज हम बात करें बिजनस से जोड़े उन नियमों के बारे में जिनिस्वेम चानक्य निती कहा जाता है चानक्य ने एक सफल व्यपार को बेद अच्छे से परिभाशित किया है कि एक सफल व्यवसाई क्या होता है और कोई भी व्यपार सफल कैसे करते हैं ऐसे कुछ चानक के नियम इस वीडियो के बादें से हम जानेंगे जिसमें आप भी अपनी बिजनस को सफल बना सकें वीडियो को अंतक जरूर देखें एक अच्छी टीम बनाएं किसी भी बिजनस को जब आप बड़े स्थर पर शुरू करते हैं या फर यूँ कहें कि एक ऐसा बिजनस जिसे आपने अकेले छोटे स्थर पर शुरू किया लेकिन अब उसे धीरे धीरे आगे बढ़ा रहे हैं तो सवभाविक है कि आप अकेले बड़े स्थर पर सभी कामों को मैनेज नहीं कर सकते इसके लिए आपको किसी ना किसी के साथ क्यावशकता होती है जिससे आप उसकी मदद आसानी से विपार की काम संभालने में कर सकें ऐसे में अब चुनावती होती है कि जिस लगन से मेहनत से आप अपने बिजनस को आगे बढ़ा रहे हैं और काम कर रहे हैं तो क्या दूसरे लोग भी आपकी तरह ही जोश के साथ काम करेंगे तो ऐसे में आपको बेहत सतरकता के साथ अच्छी टीम बनानी होती है जो बिजनस से जुड़े अलग-लग कामों को असानी से परफेक्शन के साथ कर सके अपनी सफलता को बाटे अपनी टीम को आगे रखे और यदि कुछ बुरा हो जाए तो एक लीडर की तरह आगे आए और जिम्मदारियों का निर्वाख करें उधारन के तौर पर 1989 में हमारे देश ने पहला रॉकेट बनाकर लॉंच करने की कोशिश की थी तब कुछ तकनीकी कारणों से रॉकेट लॉंच फेल हो गया एपीज अबदुलकलामजी इस प्रोजेक्ट के डारेक्टर थे और वो लोगों का सामना करने से डर रहे थे उन्हें इस बात का भी दुख था कि देश के करोडों लोगों का पैसा इस प्रोजेक्ट के फेल होने से बरबाद हो गया तब प्रोफेसर सतीश धवन जी जो की उस समय इसरों के चेर्मेन थे वो कलामजी के साथ मीडिया के सामने आये और उन्हें पूरे प्रोजेक्ट को फेल होने की जम्मेदारी अपने सर ले ली उन्हेंने कहा हम फेल जरूर हुए हैं लेकिन मुझे अपनी टीम पर भरोसा है और हम सफल होंगे इस बात का भी यकीन है इसके एक साल बाद ही कलाम सहब की डारेक्शन में निपतेश ने पहले सेल्फ मेड रॉकेट से सेटलाइट की स्थापना की इसके बाद जब मीडिया से रूबरू होने की बात आई तो सतीश धवन जी ने माईक कलाम सहब के हाथ में दे दिया और उन्हें मीडिया को संबोधित करने को कहा तो इस तरह एक सफल लीडर अपनी टीम को गाइट करता है अपने कोश यानी फाइनेंस का ध्यान रखें चाणके नीती कहती है कि एक सफल बिजनसमेन को प्रते दिन समय निकाल कर अपने फाइनेंस पर नजर रखनी चाहिए जिससे उसके अकाउंट में कितना बैंक बैलनस है, कितना बचट है और आने वाले समय में और कितनी जरूरते हैं उन सबी बातों का पूर्णता ग्यान रहे जिससे बिजनसमें कभी भी घाटे की संभाबना ना बचे चानक्य ने फाइनेंस पर ध्यान रखने के लिए चार स्टेप्स बताए जिन पर हर व्यपारी को नजर डालनी चाहिए वेल्थ आइडेंटिफिकेशन आपको सबसे पहले ये मालूम करना होगा कि पैसा कहां से आ रहा है एक बिजनसमेन प्रति दिन अपने खर्चे के बारे में सोचता है ऐसे में आपको ये मालूम करना होगा कि पैसा कहां से आ रहा है और पैसा बढ़ाने के लिए कौन-कौन से नए आइडियास पर रिसरच करनी होगी आदी तो इस तरह से एक सफल बिजनसमेन अपने सूर्सिस का पता करता है वेल्थ क्रियेशन पैसा बनाने के लिए बहुत अधिक मेहनत और धैरे के अवशकता होती है एक सफल आदमी से किसी ने पूछा कि सर आपको सफलता एक रात में मिली कैसा लग रहा है तो उस सफल आदमी ने कहा बेशक मुझे सफलता एक रात में मिली लेकिन ये रात बहुत लंबी थी इसी तरह जब आप मेहनत के साथ काम कर रहे होते हैं तो धैरे की परीक्षा भी होती है यही आपको काम्याब बनाती है वेल्थ मैनेजमेंट पैसे का मैनेजमेंट ठीक तरीके से करना किसी भी वेपारी को ये तो पता ही होगा कि एक समस्या खत्म होती है दूसरी समस्या शुरू हो जाती है जब भी आप एक समस्या का समाधान निकाल लेते हैं उसे हरा देते हैं तो आपको एक नई चुनौती मिल जाती है और आपका बिसनस मजबूत रहे वेल्थ डिस्ट्रिबूशन पैसे को सही इस जगा पर खर्च करना यह स्टेप अपने आप में बहुत जरूरी है कि आप कैसे अपने पैसे को खर्च करते हैं चाड़के के हिसाब से एक महाल लीडर वो होता है जो अपने बनाए गए वेल्थ